kamran shahid साहब ने एक बयान ठोक दिया है और बयान उन्होंने ये दिया है, वो आजकल आपको पता है कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट के अनडिक्लेयर्ड स्पोक्स पर्सन बने हुए हैं और उन्होंने, आपको पता ही है, kamran shahid साहब ने अपने आप को कंट्रोवर्शियल भी बहुत किया। वो बदनाम ज़माना उस्मान डार का जब वो अगवा थे उस पर इन्होंने इंटरव्यू लिया था। फिर याद कीजिए वो एक कर्नल साहब यूनिफॉर्म में उठ के गए थे इंटरव्यू में से, तो मिरर में पीछे नज़र आ गई थी उनकी वर्दी। फिर अगले दिन लंडे से कोई उस तरह की पैटर्न की जैकेट लेके वो बेचारे किसी सिंगल फ्रेम वाले अपने लड़के को बिठा के तो वो दिखाते रहे उसको रिपीट कर करके, लेकिन वो बात तो नहीं बनी, लोगों को पता चल गया था, सच सामने आ गया। अब उन्होंने बजाय इसके कि ये सारी जो तकरीर थी इसमें ये ना कूदते, लेकिन ज़ाहिर है उनको हुक्म हुआ कि आप ये ट्वीट करें, किसी ने या तो लिख के दिया या उन्होंने खुद लिखा। उन्होंने अपने साथ एक और जुल्म किया कामरान भाई ने, उन्होंने ये ट्वीट कर दिया। उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर में ये अडॉसिटी है कि वो कह रहे हैं कि जनरल फैज़ हमीद हमें जहेज़ में नहीं मिले थे, अगर वो मिलिट्री से आए हैं और उन्होंने कोई गुनाह किए हैं तो मिलिट्री जाने और वो जाने, वो हमें जहेज़ में तो नहीं मिले थे, हमारे तो नहीं है, वो मिलिट्री के जनरल हैं। तो उन्होंने इस चीज़ को कंपेयर किया, उन्होंने कहा कि आप लोगों को तो शर्म आनी चाहिए, जब उस वक्त के D G I S I general Asim Munir साहब ने प्रूफ प्रोवाइड किए थे और एक्सपोज की थी corruption under mister Khan's Punjab and instead of acknowledging the officer, के उन्होंने कोई फ़ाइल दी थी, वही आपको याद है कि जनरल आसिम मुनीर जो उस वक्त डी जी I S I थे, उन्होंने करप्शन की फ़ाइल दी थी इमरान खान को। इमरान खान ने उस करप्शन के ऊपर एक्शन लेने की बजाय ऑफिसर के ख़िलाफ़ एक्शन लिया और कहा कि रेड लाइन अबूर की है। तो ये आप लोगों को तो ये फिल्थ और ये गंद और करप्शन जो था ये तो गंडापुर साहब आपकी साइड पे है। तो ये आप जो पॉपुलर लीडरशिप की आपकी इंटेग्रिटी और फेयरनेस के स्टैंडर्ड्स हैं ये सारे बड़े ख़राब हैं। अच्छा जी kamran shahid साहब, पहली दफ़ा मैं आपकी बात से चलें जी फ़र्ज़ कर लेते हैं और हंड्रेड परसेंट अग्री कर लेते हैं, हम अग्री कर लेते हैं एक मिनट के लिए। ये अब आप अगर वाकई प्रोफेशनलिज्म, तो ज़ाहिर आप प्रोफेशनल आदमी हैं, इतने बड़े एंकर हैं, मेरा ये जो वीलॉग है ये मैं आपको लिंक भेज भी दूंगा इसका ताकि मिस ना कर जाएं आप। अगर अब आप वाकई प्रोफेशनल जर्नलिज्म पे हैं तो भाई साहब आप ये करें कि अब जिस तरह जर्नलिस्ट एक खबर को फॉलो करता है ना, अब लेट्स डू इट टुगेदर, आप भी करें और मैं भी करता हूँ। आपकी बात को एक दफ़ा सच मान लेते हैं, अज्यूम कर लेते हैं कि आप बिल्कुल सच कह रहे हैं क्योंकि आपको ये बताया गया है। तो इसका मतलब ये कि एक करप्शन की फाइल थी यो जो जनरल आसिम मुनीर साहब जो उस वक्त डी जी आई एस आई थे उनके पास थी, उन्होंने इमरान खान को दी। इमरान खान ने करप्शन की फाइल पर कोई एक्शन नहीं लिया और उन्होंने अपने करप्ट लोगों को बचा लिया या करप्शन होने दी। ये आपकी एक्विजिशन है, चले मान ली एक मिनट के लिए। तो भाई वो किधर है करप्शन की फाइल? दो साल गुजर गए इमरान खान की हुकूमत को गिरे हुए, ढाई साल, हर तरह का जुल्म आपने कर लिया, आपको केस आख-, आखिर पर इद्दत और निकाह बनाना पड़ा। अल्लाह लंबी जिंदगी दे जनरल आसिम मुनीर साहब को, वो भी जिंदा है।
जाहिर है इदारा भी पाकिस्तान का वो जिंदा है, रिकॉर्ड में जो चीज़ एक दफ़ा आ जाती है वो ख़राब नहीं हो सकती, और उनको तो क्योंकि अज़बर ज़ुबानी होगी हर बात, तो अगर किसी ने वो फाइल उठा भी ली तो वो नहीं बना लेंगे वो, क्योंकि जुर्म तो नहीं छुपता ना। तो इसलिए मुझे ये बताइए कि वो फाइल क्यों नहीं आती? बार बार जो ये रिपीट किया जाता है कि इमरान, अगर इमरान खान ने ये किया था तो सबसे गोल्डन चांस था आपका पहले दिन। कैसे पंजाब में करप्शन आपने कहा हुई थी, तो बुजदार को आपने अभी तक क्यों नहीं पकड़ा? आपने मुझे ही पकड़ लेना था, मैं जब पकड़ा हुआ था मेरे पे डाल देनी थी, मैं भी तो पंजाब में था ना, तो मेरे से कोई इकबाली बयान ले लेना था, मेरे से रिलेटेड करप्शन निकाल लेनी थी, बुजदार साहब से रिलेटेड निकाल लेनी थी, और इतने सारे वजीर हैं उनसे रिलेटेड निकाल लेनी थी, वो डॉक्यूमेंट सामने लाने थे। हम भी, मैं भी आपको सपोर्ट करता अगर करप्शन निकलती तो। आपने उससे रिलेटेड तो किसी बंदे को आज तक नहीं पकड़ा। आपने जो पंजाब पंजाब की रट लगाई हुई थी, बुजदार साहब वहीं फिर रहे हैं। एक टेक्स्ट मैसेज उन्होंने किया था कि मैं पार्टी छोड़ दी और उधर क्वेटा में बैठ के, उसके बाद तो वो वहाँ पर जो हैं वो कुर्बान जाना गाना सुन रहे हैं और वो ठंडे पानी में पैर डुबाए आम चूस रहे थे, पिछले दिनों हमारे सामने वीडियो आई थी। तो बुजदार साहब तो उधर ही हैं, तो फाइल उधर ही है ना। तो ये बार बार जो आप मंजन बेचते हैं, एक फाइल थी वो दी, करप्शन का इल्ज़ाम लगाया, इमरान खान ने कुछ नहीं किया। तो भाई इससे बड़ा गोल्डन मौका आपके पास क्या था इमरान खान को झूठा साबित करने का, इमरान खान की पूरे आइडिया को झूठा साबित करने का, पूरे पूरे उनके नैरेटिव को झूठा साबित करने का, जिस पे आप सबने जोर लगा लिया लेकिन बात नहीं बन रही। वो फाइल आप लाते क्यों नहीं है? आपने उस कड़ी का कोई कोई एक पंजाब से ब्यूरोक्रेट आपने पकड़ा हो, जाहिर है उस्मान बुजदार ने की होगी ना करप्शन, इमरान खान तो पंजाब में नहीं बैठे हुए थे, आप ही कहते थे उन्होंने की है, उन्होंने की होगी, उन्होंने किसी ब्यूरोक्रेट के साथ मिलकर, उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी जो है जिनके ऊपर सबसे ताहिर खुर्शीद साहब पे आप इल्जाम लगाते थे, वो भी इस टाइम पाकिस्तान में है। उनके दूसरे प्रिंसिपल सेक्रेटरी डॉक्टर शोएब, वो भी वहां पर हैं। उनके सबसे पहले प्रिंसिपल सेक्रेटरी डॉक्टर राहील सिद्दीकी, वो भी वहां पर हैं। पूरा स्टाफ उनका पाकिस्तान में है। तो बुजदार साहब ने किसी के थ्रू तो करप्शन की थी ना, मैं आपकी बात मान लेता हूं की थी, ਤੇ ਫੜਦੇ क्यों नहीं उन्होंने? और वो फाइल आप बाहर क्यों नहीं लाते? ये बार बार बताने के लिए क्यों है वो फाइल? तो अब आपने अगली दफा, पहले भी आपने बड़ी दफा इल्जाम लगाया हुआ है, अब अगली दफा इल्जाम लगाने से पहले अपनी क्रेडिबिलिटी पे थोड़ा तरस करना है आपने। और वो जो आपको ये ट्वीट का टेक्स्ट लिख के दिया है ना जिस दोस्त ने, या आइडिया दिया, उसको कहें वो फाइल की कॉपी एक आपको भेज दें, ये जान तो छूटे फाइल में से।